Jagran Josh dot com के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं सैयद सौबान। इस वीडियो में हम जानेंगे कि आज के Current Affairs से क्या कुछ सवाल बनाए जा सकते हैं, उनके सही जवाब क्या होंगे और उनसे रिलेटेड कुछ की फैक्ट्स के बारे में भी जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं पहले सवाल के साथ।
हाल ही में किस राज्य सरकार ने बर्ड फ्लू के कारण एवियन इन्फ्लुएंजा वायरस के बढ़ते प्रकोप को देखते हुए आपदा घोषित कर दिया है? इसका सही जवाब है ऑप्शन ए केरल। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि बर्ड फ्लू के कुछ केसेस कई सारे राज्यों में देखने को मिले हैं, उसी के चलते केरल में अब एवियन इन्फ्लुएंजा वायरस जो है उसके बढ़ते जो है प्रकोप को देखते हुए आपदा घोषित करी गई है। ये केरल राज्य की हम बात कर रहे हैं। तो ये केरल सरकार ने बर्ड फ्लू के कारण एवियन इन्फ्लुएंजा वायरस के बढ़ते प्रकोप को देखते हुए आपदा घोषित की और कोरोना वायरस महामारी के बीच राजस्थान, मध्य प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, केरल और गुजरात में बर्ड फ्लू अब बड़ा खतरा बनता जा रहा है। इन राज्यों में अब तक सैकड़ों पक्षियों की जान जा चुकी है। उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, हरियाणा, पंजाब, कर्नाटक, झारखंड, बिहार, तमिलनाडु और जम्मू कश्मीर भी अलर्ट पर हैं। अब बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। कोरोना के बढ़ते कहर के बीच ब्रिटेन के बाद अब किस देश ने दोबारा सख्त लॉकडाउन जो है उसको करने का फैसला किया है? इसका सही जवाब है ऑप्शन सी जर्मनी। तो कोरोना के बढ़ते कहर के बीच ब्रिटेन ने जो है ये एक बड़ा फैसला लिया था। आपको याद होगा कि 26 जनवरी की परेड में जो बोरिस जॉनसन हैं, पीएम हैं ब्रिटेन के, वो आने वाले थे, उन्होंने अपनी यात्रा भी रद्द कर दी है। अब इसके बाद जर्मनी ने भी देश में दोबारा सख्त लॉकडाउन करने का फैसला किया है। कोरोना वायरस के खतरे को देखते हुए जर्मनी की सरकार ने देशव्यापी लॉकडाउन बढ़ाने की घोषणा करी है, जिसमें पूरी तरह से सख्ती बरती जाएगी। जर्मनी की जो चांसलर हैं एंजेला मर्केल, उन्होंने इसे लेकर बयान जारी किया है और कोरोना महामारी शुरू होने के बाद 30 दिसंबर 2020 को पहली बार जर्मनी में एक दिन में संक्रमण से 1000 से अधिक जो है मौतें हो गई थीं। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक ज़रूरी सूचना आप सभी दोस्तों के लिए।
हमारी वेबसाइट JagranJosh dot com पर अगर आप Current Affairs पढ़ना चाहते हैं तो आपको अपने ब्राउजर में टाइप करना है www.jagranjosh.com, जिसके बाद आपको हमारी वेबसाइट का होम पेज नजर आएगा। इसके बाद आपको Current Affairs के टैब पर जाना है। ड्रॉप डाउन में आपको मंथ वाइज Current Affairs मिल जाएंगे, जहां आप मंथ के हिसाब से Current Affairs पढ़ सकते हैं। जब आप Current Affairs टैब पर क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इस तरह से पेज नजर आएगा। अगर आप कैटेगरी वाइज Current Affairs पढ़ना चाहते हैं तो आप अपनी पसंद के हिसाब से कोई भी कैटेगरी चूज कर सकते हैं।
जिसमें latest, national, international, sports, technology और इकोनॉमी जैसी कैटेगरीज मौजूद हैं।
कोरोना वायरस संकट के कारण ब्रिटेन के पीएम बोरिस जॉनसन का इस माह का किस देश का दौरा टल गया है? तो मैंने पिछले वीडियो में बात करी ली है, इसका सही जवाब है भारत। तो कोरोना वायरस संकट के कारण ब्रिटेन के पीएम जो हैं वो वो अब जो है छब्बीस जनवरी की परेड में उनको शामिल होना था, तो भारत का उनका जो दौरा था वो टल गया है। और ब्रिटिश पीएम जॉनसन को भारत में गणतंत्र दिवस समारोह में बतौर मुख्य अतिथि शिरकत करना था। ये आपको मालूम ही होगा कि गणतंत्र दिवस समारोह पर एक मुख्य अतिथि किसी भी देश से आते हैं। और ब्रिटेन में कोरोना वायरस का जो नया स्ट्रेन मिलने के बाद वहाँ पर लॉकडाउन लगाया गया है ताकि संक्रमण को फैलना जो है फैला फैल रहा है जो उसको रोका जा सके। और ये माना जा रहा है कि वायरस एक नया प्रकार जो है, इसका जो नया प्रकार है वो तेज़ी से संक्रमण जो है उसमें फैलता है और काफ़ी ज़्यादा ये डेंजरस भी माना जा रहा है। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। द क्रॉनिकल ऑफ फिलैंथ्रोपी की रिपोर्ट के मुताबिक वर्ष 2020 में दुनिया में सबसे ज़्यादा दान जो है किस व्यक्ति ने दिया है? इसका सही जवाब है ऑप्शन ए जेफ बेजोस। तो द क्रॉनिकल ऑफ फिलैंथ्रोपी ने सबसे बड़े दान की जो वार्षिक सूची है उसको जारी करी है। पहले स्थान पर जो मौजूदा अमेज़न के मुखिया हैं जेफ बेजोस, उन्होंने वर्ष 2020 में जलवायु परिवर्तन से के मुकाबले के लिए 10 अरब डॉलर यानी कि लगभग seven thirty two point three nine अरब रुपए का दान किया है। और दूसरा सबसे बड़ा दान जो है फिल नाइट और उनकी पत्नी पेनी ने किया है। नाइट और उनकी पत्नी ने नाइट फाउंडेशन को 90 करोड़ डॉलर यानी कि 65.89 अरब रुपए और आर्गन यूनिवर्सिटी का को जो है 30 करोड़ डॉलर यानी कि 21.96 अरब रुपए दिए हैं। अब बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। आरबीआई ने हाल ही में जुर्माना वसूली और संग्रह गतिविधियों समेत विभिन्न दिशा निर्देशों के उल्लंघन को लेकर किस पर ढाई करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? इसका सही जवाब है option C Bajaj finance limited. तो भारतीय reserve bank, reserve bank of India आप सभी जानते हैं, उसने बजाज फाइनेंस लिमिटेड पर ढाई करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है। इसके पीछे का कारण जो है वो रिकवरी और कलेक्शन प्रक्रियाओं समेत विभिन्न निर्देशों का उल्लंघन है। कंपनी के खिलाफ रिकवरी व कलेक्शन तरीकों को लेकर बार-बार शिकायतें भी आई थीं और आरबीआई ने ये भी कहा है कि बजाज फाइनेंस के खिलाफ कार्रवाई जो है नियामकीय अनुपालन में कमी पर आधारित है। इसका मकसद ग्राहकों और कंपनी के बीच किसी ट्रांजैक्शन या फिर करार की वैधता पर फैसला देना नहीं है। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। केंद्रीय खेल मंत्री किरण रिजिजू ने हाल ही में किस शहर में असम राइफल्स पब्लिक स्कूल का जो है खेलो इंडिया स्पोर्ट्स स्कूल के रूप में शुभारंभ किया है? इसका सही जवाब है शिलोंग। तो केंद्रीय खेल मंत्री आप जानते हैं कौन है? किरण रिजिजू हैं। उन्होंने हाल ही में शिलोंग में असम राइफल्स पब्लिक स्कूल का खेलो इंडिया स्पोर्ट्स स्कूल के रूप में शुभारंभ किया है। वर्तमान में देश भर में नौ स्पोर्ट्स स्कूलों को मंजूरी दी गई है, जिसमें से पाँच का प्रबंधन रक्षा एवं अर्धसैनिक बलों के द्वारा किया जाता है। असम राइफल्स पब्लिक स्कूल पूर्वोत्तर क्षेत्र में खेलो इंडिया योजना के तहत घोषित होने वाला पहला स्पोर्ट्स स्कूल है। बहुत महत्वपूर्ण जानकारी है, इसको आप ज़रूर नोट करें। अब बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। भारत में ब्रिटेन का उच्चायुक्त निम्न में से किसे नियुक्त किया गया है? इसका सही जवाब है ऑप्शन बी अलेक्जेंडर एलिस। तो अलेक्जेंडर एलिस को भारत में ब्रिटेन का उच्चायुक्त नियुक्त किया गया है। वे सर फिलिप बार्टन का स्थान लेंगे। एलिस ब्रिटेन में उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार के पद पर थे। इससे पहले वो लिस्बन और ब्राज़ील में सेवारत रह चुके हैं। अब दोस्तों वो सवाल जिसका जवाब हमने आपसे पिछले वीडियो में पूछा था, सवाल था वियतनाम ने हाल ही में अपनी आकर्षक कीमतों के कारण किस देश में खाद्यान्न विशेषकर चावल खरीदना उससे शुरू किया है? तो इसका सही जवाब है, आप में से बहुत सारे दोस्तों ने दिया है इसका सही जवाब ऑप्शन सी, इसका सही जवाब है भारत, हमारा देश भारत। वियतनाम ने हाल ही में अपनी आकर्षक कीमतों के कारण भारत से खाद्यान्न विशेषकर चावल खरीदना शुरू किया है। आपको बता दें दुनिया में चावल का तीसरा सबसे बड़ा निर्यातक देश है और वियतनाम ने भविष्य के लिए भारी मात्रा में चावल का भंडारण करना शुरू कर दिया है। वैश्विक महामारी ने वियतनाम और अन्य देशों को चावल के भंडारण के लिए प्रेरित किया है। ऐसा इसलिए क्योंकि खाद्यान्नों की स्वीकृति आपूर्ति खाद्य असुरक्षा के बारे में चिंता बढ़ रही है। अब एक सवाल आपके लिए जिसका जवाब आपको हमें कमेंट बॉक्स में लिख कर देना है। सवाल है, किस राज्य के खंडवा ज़िले में नर्मदा नदी पर बन रहे 600 मेगावाट वाले विश्व के सबसे बड़े तैरते हुए सौर ऊर्जा परियोजना से वर्ष 2022 और 23 से सौर ऊर्जा मिलने लगेगी? इसका जो ऑप्शंस हैं आपके पास वो है मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, हिमाचल प्रदेश, झारखंड। सवाल में ही जवाब है, ढूंढेंगे, पढ़ेंगे, समझेंगे, जवाब भी मिल जाएगा और आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बता भी सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें, इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल Jagran Josh डॉट कॉम को।